और भी बच्चे हैं जिनसे बात करते हैं आप आगे आई हैं क्या लग रहा है प्लेइंग 11 में कौन-कौन खिल रहा है प्लेइंग 11 में विराड कोली आइधिंग वह बहुत अच्छा खेल रहे हैं और जो हार्दिक पंडिया है मैं उनको सपोर्ट करूंगा क्योंकि वह हमेश इंडिया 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 जीते गा पाकिस्तान को बुरी तरह रहा है इंडिया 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 हो जवान हो हर कोई आज इस मैच को लेकर काफी एक्साइटेड नजर आ रहा है जाहिर से बात है क्योंकि बारत और पाकिस्तान का सिर्फ एक मैच नहीं होता है क्योंकि ये जब दोनों टीमें मैदान पर आती है तो महौल युद्ध की तरह हो जाता है 22 गज की जो पिछ है वो के तस्वीरे नजर आई देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच आज दुबई में मैच है और इस मैच में इंडिया की जीत हो इसको लेकर देश के कई हिस्से में हवन और पूजन का आयोजन किया गया है और हम अभी मौजूद है पटना के बिरकुवर सिंग पार्क में जह है तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं इनका सीधे तौर पर या कामना है कि इंडिया जीते और जीतकर मैच फिर खिलाडी वापस लोटें तो इसको लेकर यहां पर यह हवन और पूजन का आयोजन किया गया है पीछे में तिरंगा भी है खिलाडी भी है तक हमना कोरा सिक्वाड़क हैं आज भारत और पाकिस्तान के बी जो मेंच फैनल करते हुए याप कि वर्डियों में यहां मैच्च के दिन मैं आपके माध्यम से यहां को दिन भारतिये टीमर फैनल कमें जाएगा उस दिन सुबह से ले करके साम तक जब तक मैच चलते रहेगी हवन कायोजन किया जाएगा और उस समय भारतिये टीम को 20 कब जितने के हमने काम ना करेंगे अभी हम लोग जो पाकिस्तान है जो नापा की रादा के साथ हमेशा आतंकबादियों को बढ़ावा देते हैं या क्रिकेट का कंस है भारत और पाकिस्तान के बीच जब जब मैच बन होता है उसके पीछे आतंकबादियों का हाथ होता है जो हम चाहते है कि नापा की रादा के स जो पाकिस्तान गतिविधी में सामिल रहती है, क्रिकेट का कंस है, वैसे कंस का स्तरवनास हो. जो पाकिस्तान गतिविधी में सामिल रहती है, क्रिकेट में हमेशे से उपर ही रह रहा है. कि बैटिंग का जो पार्ट है, इंडिया का हमेशे ऊपर ही रहता है. पाकिस्तानी और सब के लिए औल्मूस नहीं तो फिलाल में इंडिया पाकिस्तानी के लिए बात करूँगा कि हमारा में हमेशा से एड़ांटेज रहता था बैटिंग बड़ दिस टाइम मुझे लगता है कि बोलिंग बूलिंग बूछ कोच कह रहे हैं कि बैटिंग के साथ इ कि बूलती मानी जाएगी उसकी अन्योसको राहुल चहर वो फिलाया है उसकी अब इसके पास अच्छा एक्स्पीडियंस भी खेलने का जादम है जिसके राहुल चहरा भी नया ना है तुसकी वार टीम के चैन में 11 आप अपनी तफ से भी सुझेस्टी ज़रूर भीजना तो तो यह तो रहूल को मैना अब दिमेच की बात कर रहे थे और यह तो मतलब यहां पर कह रहे हैं कि गलत अब उसका मानना है वह अब हम क्या रहे हैं उसमें पाच सो भी है टेस्टी जोइंटी में अभी उनका फॉर्म भी अच्छा है और भी ट्रायल मैच में साथ रन भी सकते हैं तो आज विराट को मतलब आप टीट वन्टी में आप चाहरो लों कि आज फॉर्म वाफिस आना चाहते हैं सबसे स्यादा उम्मीद आपने किस से बाजी मैंने तो अब राट कॉली से माना है क्योंकि वह एक अच्छे पिलियर हैं जो लगातार रन बनाते हैं अपने मैच विराट को ली बनेंगे देखिए बोपाल के क्रिकेट की फैंस इस तरह की बाते कर रहे हैं बिल्कुल ये क्रिकेट फैंस की दिवानगी होती है और अपना विशलेशन होता है हर किसी को उमीद है कि विराट को ली आज चलें और ना सिर्फ चलें बल्ले से दमकम दिख पिर यहां पर किस तरह से fan cheer up करने हैं यह तस्वीरें दिखाएं जड़ा देखे प्रवेश्वर्मा के घर पर हम लगातार मौझूद है और यहां पर जो फैंस है वो बढ़ने शुरू हो गए है और यहां लगातार जो है लोग मौझूद है सिधार साहिब सिंग है यहां और स्क्रीन पर एक मैच चल रहा है बंगलेश शिलंका का लेकिन एक माहौल ब भारी आपको लग रहा है तो बात कुछने की भी नहीं है इंडिया का पढ़्डा हमेशा भारी रहा है